इस वीडियो में आपको बताऊंगा ऐसे पांच टिप्स जिससे आपके फोन की जो हीटिंग प्रब्लम है कंट्रोल में आज़ेगे तो टिप नंबर वान कभी भी चार्जिंग पे लगवे फोन को यूज ना करें चार्जिंग के दोरान अपना फोन हमें कभी भी यूज नहीं करना चाहिए क्योंकि charging के type पे already phone heat होता है और अगर हम उस पे कुछ काम करेंगे तो phone जो है बहुत ज़्यादा गरम हो जाता है और phone slow भी हो जाता है तो next time ज़रूर याद रखिए never use a phone while charging tip number 2 never do over multitasking यानि कि ज़्यादा multitasking apps आपके background में ना रखें इससे भी phone जो है for example आप movie भी देख रहे हैं और chat भी कर रहे हैं और Facebook और Messenger जैसे heavy app already आपके multitasking list में है इससे भी जो phone है वो गरम होता है तो इसलिए next time से ज़्यादा over multitasking ना करें सिर्फ 3 या 4 apps उतने background में रखें इससे कि आपके phone के हीट को आपको फोर्स स्टॉप कर देना है जो आपके background के apps को किल कर देते हैं और आपके phone memory को free करते हैं और हीटिंग प्रवर्म पी स्टॉप करते हैं तो इससे दो app है जो आपके phone को बहुत ज़्यादा हीट करते हैं वो है Facebook और Messenger तो आप जब इनको आपको यूज नहीं करते इनको फोर्स स्टॉप कर दीजिए तो टिप नमर फूर यह है कि आपको ज़्यादा heavy gaming अपने फोन पर नहीं खेलनी चाहिए बहुत देर तक इससे GPU पर प्रेशर पड़ता है और फोन भी हीट होता है तो इसलिए अपनी इन गेम की लिमिट को कम कर दीजिए हापनार आप फेलिए फिर फोड़ा गैप देजेजिए CPU को ठंडा होने देजिए और फिर जो है आप गेम कंटेरिम कर सकते हैं तो अब बार यह है फाइनल टिप की और फाइनल टिप यह है कि जब भी आपके सिस्टेम अपडेट्स आए आप उनको अपडेट कर लीजिए इससे भी जो है आपके हीटिंग प्रॉब्लम स्वालूब होती है और प्ले स्टोर से एक आप ड़नोड कर लीजिए जिसका नाम है कूलर मास्टर यह जो आपको फोन को जबी भी हीट होगा आपको नोटिफिक